नम्मा बेंगलुरु। आज की date of journey this is eighteenth March. Current location अगर आप देखोगे तो Kempegowda bus stand terminal one आप कह लीजिए। टाइम बता दूं आपको, this is evening के सेवन ओ क्लॉक और जो मेरी आज की बस है वो है आठ बजे की। और अब तक आपने टाइटल देख लिया, थंबनेल देख लिया, आज आपके सामने मैं लेकर आया हूँ एक्सक्लूसिवली के एस आर टी सी की कल्याण रथ। आपको बताइए है के एस आर टी सी की अब तक मैं आपको अंबारी ड्रीम क्लास दिखा चुका हूँ, ऐरावत क्लब क्लास दिखा चुका हूँ, प्लस जो लेटेस्ट लॉन्च हुई थी अंबारी उत्सव वो भी आपको दिखाई। कल्याण रथ पेंडिंग थी तो मैंने सोचा चलिए आज मैं बेंगलोर में हूँ, सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया, आपको ये वाली बस भी दिखाते हैं। आपको यहाँ दिखाऊँ, ये देखो आप सब तीनों बसेस, वो अंबारी ड्रीम क्लास, वो ऐरावत क्लब क्लास और यहाँ पर आप अंबारी उत्सव देख सकते हो। ठीक है, तो आज की हम जर्नी करने जा रहे हैं एक और luxurious Volvo nine six double zero multi axle A C sleeper आप कह लीजिए। शुरू करें। देखो यार आपको स्टाइल बताता है, बैंगलोर से मैं चला कलाबुरागी, पूरा बस जर्नी व्लॉग देखिएगा तो थोड़ी सी स्माइल के साथ और एक लाइक के साथ इस वाले धमाकेदार व्लॉग की शुरुआत करते हैं। मेरा नाम है डोलेश और आप आप देख रहे हैं टू हंड्रेड जर्नीज। और सच बता रहा हूँ, गवर्नमेंट बसेस का अगर आप कलेक्शन देखोगे, के एस आर टी सी का कोई मतलब कोई भी तोड़ नहीं। ये मान लीजिए नाइन सिक्स डबल ज़ीरो, अभी पता नहीं के एस आर टी सी के पास अब कितनी है। अंबारी उत्सव तो है ही और अब कल्याण रथ भी है। ठीक है, आइए ब्लॉग की शुरुआत करते हैं, पूरा आपको सब कुछ दिखाएंगे। And see this is why I love K S R T C. आप देख लीजिएगा प्लेटफॉर्म नंबर सिक्सटीन से हम बोर्ड करते हुए, ये आज की मेरी बस है जो हम जा रहे हैं कल्याण रथ। आप देखिए Volvo nine six double zero बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल, और जो टैगलाइन है, टैगलाइन चलिए आपके लिए छोटा सा होमवर्क, कल्याण रथ की क्या टैगलाइन है जरा कमेंट करके बताइएगा। यहाँ पर आप के एस आर टी सी की अगेन अंबारी ड्रीम क्लास आप देख सकते हो, this is Volvo B eleven R. और अगर आप देखोगे ये आपको मिलेगी प्रकाश की बॉडी। तो नाइन सिक्स डबल ज़ीरो से पहले जो मॉडल था वो था ये। ठीक है, ये हो गई दो बस, आ, ये जा रही है टुवर्ड्स हैदराबाद। और यहाँ पर आपको दिखाऊं, अब ये मिलेगी आपको Airavat club class, again K S R T C, but this is Mercedes. <laughs> आप बस कलेक्शन देख रहे हो। And this is semi sleeper. हाँ, जो आपको दो पहले दिखाई वो स्लीपर थी, this is semi sleeper. और देखिए ये आई अंबारी उत्सव, जो मैंने आपको पहले ब्लॉग दिखाया था ना, जिसकी शुरुआत मान लीजिए लगभग एक साल पहले ही के एस आर टी सी ने कर दी थी। अगेन this is sleeper आपको मिलेगी। और आप देखिए वॉल्वो, ये हो गया Volvo nine six double zero Ambari Utsav. देख रहे हो कलेक्शन, देख रहे हो आप बसेस का। सोचो चारों के एस आर टी सी के आप मान लीजिए टॉप फोर प्रीमियम जो आप बसेस देखोगे वो आपको चारों की चारों यहाँ देखने को मिलेंगी। अगर आपको बसेस पसंद है ना, अगर आपको जर्नीज पसंद है, मतलब अगर आप बस लवर हैं तो ये जगह आपके लिए। वो हो गया आपका Volvo nine six double zero B eleven R, ये आपके लिए हो गई मर्सिडीज, और ये हो गई again Volvo nine six double zero. यार वीडियो को लाइक ज़रूर करना, मज़ा आ गया चारों बसों को एक साथ देखकर। और हमारे संग हमारी गाड़ी के ड्राइवर दादा कम कंडक्टर दादा दोनों मौजूद हैं, है ना दादा।
दोनों दोनों दोनों।
सबसे पहले इस वाली बस का रूट जानना चाहेंगे, जो पैसेंजर ट्रैवल प्लान बना रहे हैं यहाँ से बेंगलोर से गुलबर्ग, तो रूट क्या रहने वाला है?
हाँ, गुलबर्गा से यहाँ से अनंतपुर, अनंतपुर से गुत्ती, गुत्ती से मंत्रालय, मंत्रालय से रायचूर, रायचूर होके यादगीर होके गुलबर्गा जाएगा।
हाँ जी, हाँ गुलबर्ग। तो करीब कल सुबह हम कितने बजे अंदाजा दादा पहुंच जाएंगे?
कलबुर्गी सेवन Okay.
Seven thirty. और आप नाइट में ड्राइव करने वाले हैं?
हाँ ओके।
आप नाइट में ड्राइव करेंगे, ठीक है।
हाँ राइट।
आपका ड्यूटी कहाँ पर चेंज होगा? अभी
मेरा मेरा ड्यूटी मंत्रालय से चेंज होगा।
मंत्रालय से चेंज होगा।
मंत्रालय से।
अच्छा, आपने बी इलेवन are चलाया है?
हाँ चला है।
चलाया। तो आप बताइए बी इलेवन are अच्छा लगता है चलाने में कि नाइन सिक्स डबल जीरो अच्छा लगता है?
नहीं नहीं, अभी तो नाइन सिक्स डबल जीरो अच्छा है गाड़ी चलाने के लिए, मगर क्या है रनिंग स्पीड थोड़ा कम है, फिर भी चलेगा हमारा रोड को।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ, बट मज़ा किस में आता है ज़्यादा?
नहीं नहीं, मज़ा इसमें आता अच्छा है थोड़ा।
अच्छा, और दिन में दिन में ड्राइव करने में मज़ा आता है कि रात में ज़्यादा मज़ा आता है?
नहीं, बड़ा है ना गाड़ी, रात में अच्छा लगता है ये। हाँ दिन में अच्छा नहीं, दिन में वो तो फोर वे नहीं था, ये सिंगल लाइन है ना हमारा, रात में अच्छा है।
रात में अच्छा लगता है। हाँ बराबर। चलिए ठीक है, दादा से भी और भी आगे जो जो दूसरे ड्राइवर दादा हैं उनसे भी बातचीत करेंगे। Thank you so much दादा हैं। बस सफ़रनामा चलता रहेगा, चेहरे पे स्माइल बनाए रखिए। ये कहना पड़ेगा, बस का नाम ही आप देखिए कल्याण रथ, कितना एकदम सुनने में ही भारी लगता है। अब गेट ओपन कर दिए गए, सबसे पहले आपको अंदर लेके चलेंगे और आपको इंटीरियर दिखाएंगे। केबिन राइड कोशिश करेंगे आपको कल सुबह अगर मैं आपको एक केबिन राइड दिखा पाऊँ। यहाँ पर आप देख लीजिएगा, सबसे पहले आपके लिए first class interior. Passenger capacity की अगर आप बात करोगे तो इसकी कैपेसिटी है फोर्टी। आप देख लीजिए फर्स्ट क्लास एकदम साफ सफाई। यहाँ पर आपका लगेज होल्डर हो गया, सब वाटर बॉटल आप रखना चाहें। आपको यहाँ पर ब्लैंकेट दिए गए हैं, U S B charging point आपके लिए हो गया एकदम। अगर आप कंफर्ट देखोगे तो यार देखो नाइन सिक्स डबल जीरो की तो अगर आपको पता ही है मैं क्या बात करूँ। ये डबल में अगर आप साइड में सोलो ट्रैवल कर रहे हो तो ये आपके लिए साइड अपर हो गया, ठीक है। आगे चलेंगे, आपको डबल में ज़रा लोअर और दिखा दूँ। देखो ब्लैंकेट के संग यहाँ पर ये सब भी है, सब आप देख सकते हो। ये हो गया और ये आपका साइड लोअर, ठीक है। यहाँ पर ब्लैंकेट के संग ये मैट्रेस भी शायद दी जा रही है, यस, ठीक है। आगे चलेंगे, पैसेंजर कैपेसिटी हो गया फर्स्ट क्लास। अभी तो क्या है एसी ऑन नहीं किया, अभी लगभग आधा घंटा अभी डिपार्चर के लिए ऑफिशियल टाइम है, यहाँ से डिपार्ट होने का अराउंड एट ओ क्लॉक, ठीक है। और जो सीट मैंने ली है इस बार वो है थर्टीन, थर्टीन पीछे गई। आपको लास्ट तक ज़रा इंटीरियर दिखा दूँ। टीवी नहीं मिलेगा आपको एंटरटेनमेंट के लिए, plus because this is Volvo तो आपको वॉशरूम ऑन बोर्ड नहीं है। प्लस पीछे मैं सोच रहा था बाई चांस अगर सी सी टी वी कैमरा हो सेफ्टी के हिसाब से, वो भी यहाँ पर नहीं है। खैर कोई बात नहीं, एमरजेंसी एग्जिट वगैरह सब हो गई। एल थर्टीन मेरे हिसाब से ये वाली सीट होनी चाहिए, यस विंडो थर्टीन, ये वाली सीट हमारी लोअर आज की ये सीट हो गई। देखा एकदम फर्स्ट क्लास, कर्टेन्स वगैरह प्राइवेसी के लिए आपके लिए हो गए। आपको इंटीरियर कैसा लगा ज़रा बताइएगा। Twenty minutes to go for the departure. अगर आप Bangalore to Kalaburagi travel plan बना रहे हैं, बस जर्नी करने वाले हैं, तो आपको बता दूं हम कवर करेंगे around six hundred kilometres. Time लगेगा आप मान लीजिए लगभग बारह घंटे। इंटीरियर मैंने आपको दिखाई दिया। अब बात है कॉस्टिंग की, मैंने कितना पे किया, थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, आपको वो भी आ, बताया जाएगा। आप देखो यहाँ पर के एस आर टी सी के आप एक और Volvo B eleven R and this is again Ambari dream class. कह रहा हूँ ना, अगर आपको बसेस पसंद है ना, यहाँ खड़े हो जाइए, जो आपको नज़ारे मिलते हैं और सच में एकदम टॉप लग्जरियस बसेस आप कह लीजिए इंडिया में अभी करंटली जो अवेलेबल है वो आपको यहाँ देखने को मिलेगी। अब जो हमारे कंडक्टर दादा हैं वो पैसेंजर्स को कॉल कर रहे हैं, जो जो नहीं आए हैं, करीब दस से पंद्रह पैसेंजर्स यहाँ से बोर्ड करेंगे, फिर आगे अलग अलग बोर्डिंग पॉइंट्स, let's see देखेंगे। चलिए एक और जर्नी की शुरुआत करते हैं। और अब तक जितनी बस जर्नीज़ की हैं Specially Volvo nine six double zero playlist का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। जितनी बस जर्नी देखना चाहे देखिए। और लॉन्ग बस जर्नीज बेंगलोर से दिल्ली, कोलकाता से दिल्ली और दिल्ली से मुंबई लॉन्ग बस जर्नीज भी हैं, वो भी आप चैनल पर लाइव है, सब देख सकते हैं। यहाँ से बाय एनी चांस नम्मा बेंगलुरु से कौन कौन ये व्लॉग देख रहा है ज़रा बताइएगा। देखो आप, मैं कह रहा हूँ ना, A C, non A C, sleeper, seater, आप यहाँ बस गिनते गिनते थक जाओगे। बट ये यही सजेस्ट करूँगा प्लीज़ थोड़ा बहुत खाना पीना अपने साथ आप कैरी ज़रूर कीजिए।
ये कैमरा लेकर
जर्नी की शुरुआत की थी एट ओ क्लॉक और अब बज रहे हैं it is ten. दो घंटे के नॉन स्टॉप रन के बाद अगर आप यहाँ देखोगे थोड़ा अंधेरा ज़्यादा है तो देखिएगा, यहाँ पर हमारी बस देख सकते हो और बाकी भी बस है यहाँ पर। अब हमने लिया है डिनर ब्रेक। लोकल एरिया बता रहे हैं, this is Bagepalli if I am pronouncing correct. और जो आप इस तरफ हाईवे देख रहे हो ये हो गया आपका एन एच फोर्टी फोर। बता रहे हैं यहाँ से दस मिनट आप दस मिनट की दूरी पर आ, हम एंटर करेंगे आंध्र प्रदेश का बॉर्डर, आप मान लीजिए। थोड़ा सा केयरफुल रहेंगे। क्या सच में मैं तो सो गया था। और Volvo nine six double zero में जो कंफर्ट आपको मिलता है ना, पूछिए मत। कॉस्टिंग आपको बता दूं जो मैंने पे किया है यहाँ से बेंगलोर से गुलबर्ग का, it is around one thousand five hundred. Online booking वगैरह आप कर सकते हो। मेरे हिसाब से नाइन सिक्स डबल ज़ीरो के ये पैसे, ये रेट ठीक ठाक है। बाकी भी आप सब बसेस यहाँ पर देख लीजिएगा। और टेक्निकल डिटेल्स की बात करें तो diesel capacity around five fifty, टंकी अभी फ़िलहाल फुल है। अगर आप टोटल लेंथ देखोगे this is around fifteen metres. और जब नेशनल हाईवे पे वॉल्वो चलती है ना, इसका मज़ा ही अलग है। और देखिए यहाँ पर क्या हवा चल रही है। This is the hashtag देखो अपना देश देश। इसलिए मैं आपसे कहता हूँ जर्नीज कीजिए बैक टू बैक, जो आपको इंडिया देखने को मिलता है ना बिल्कुल अलग ही। देखो यहाँ पर बस देख लीजिएगा, लगभग आप मान लीजिए सब पैसेंजर्स उतरेंगे लगभग। फिलहाल आधे घंटे का डिनर ब्रेक है। अब अंदर देखते हैं क्या खाने पीने को मिलता है। अब हमारे संग हमारी गाड़ी के दूसरे ड्राइवर दादा मौजूद हैं। दादा डिनर डिनर सब कुछ हो चुका फर्स्ट क्लास। अभी आप वापस आप भी ड्राइव करोगे और कहाँ तक आप ड्राइव करने वाले हो?
मंत्रालय तक
मंत्रालय तक। और मंत्रालय करीब कितने बजे आएगा रात को?
साढ़े तीन बजे
साढ़े तीन बजे। इस वाली वॉल्वो का टॉप स्पीड क्या जाता?
एटी।
एटी। और माइलेज की बात करें तो क्या मिलता है माइलेज?
चार
चार का, चार किलोमीटर पर लीटर हो गया।
पर लीटर
और यहाँ से हम बात करेंगे बेंगलोर से गुलबर्ग, जो डीजल कंज्यूम होता है वन वे या अप एंड डाउन कितना होता है करीब?
बोल Three hundred thirty.
One way, one up and down, up and down दोनों।
नहीं नहीं, up and down दोनों।
तो आप नाइट को ड्राइव करेंगे फिर वापस ड्यूटी चेंज होगा, है ना, आगे जाके कहीं।
छः आगे साढ़े
अच्छा आप बताइए, आपको दिन में चलाने में मज़ा आता है वॉल्वो नाइट में?
नाइट में, नाइट नाइट में मजा।
नाइट में ही मज़ा आता है। अच्छा, और के एस आर टी सी का बी इलेवन are आपने चलाया?
हाँ, नहीं नहीं, अभी नाइन सिक्स डबल zero.
आप सीधे नाइन सिक्स डबल। और के S K S R T C के संग आप कितने साल से काम कर रहे हो?
मैं बीस साल से।
बीस साल से। चलिए thank you so much दादा, आपने हमसे बात की, thank you so much. ठीक है, तो बस आइए एक बार फिर से सफ़र की शुरुआत करते हैं। देखो ये दुनिया में मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, देखो यहाँ पर आप A P S R T C की, T S R T C की, वहाँ पर ऑरेंज की वॉल्वो आप देख सकते हो। कह रहा हूँ ना, ये जो दुनिया मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, ये दुनिया बिल्कुल अलग है। सोचिए रात को लगभग साढ़े दस बजे यहाँ पर हमारी व्लॉगिंग चलती हुई। चलिए पीछे का थोड़ा सा नज़ारे और दिखाऊँ। सबसे अच्छी बात है यहाँ जो हवा चल रही है ना, ठंडी ठंडी हवा एन एच फोर्टी फोर के किनारे, ये देखिएगा। बट जस्ट थोड़ा सा केयरफुल रहेंगे। देखिए रात का आप यहाँ पर नज़ारे देखिए, उम्मीद है कैमरे पर ये आपको दिख रहा होगा। मैं तो फ्लैश लाइट ऑन करके शूट करता हूँ ना, पीछे का मेरे को कुछ दिखाई नहीं देता। बस यार यही है the hashtag incredible India. अब बज रहे हैं रात के ग्यारह। बस में लाइट्स को डिम कर दिया गया है। कुछ मान लीजिए पंद्रह से बीस पैसेंजर फ़िलहाल अभी ऑन बोर्ड हैं, because washroom है नहीं, तो अब रात को दो तीन जगह ये बस रुकेगी। अब देखते हैं आगे आपसे कहाँ मुलाकात होती है। वापस हम चल पड़े हैं एन एच फोर्टी फोर पर, और आप देखिए because this is multi axle, आप देख रहे हो यहाँ क्या आपको सुपर कंफर्ट मिलता है। कर्टेन्स वगैरह लगा, लगा, लगा लीजिए और आपको जो प्राइवेसी मिलेगी ना, बस पूछिए मत। ठीक है, आप थोड़ा सा आराम करेंगे। आप देखते हैं आगे कहाँ, जहाँ ड्राइवर दादा चेंज होंगे, देखते हैं आपसे आगे कहाँ मुलाकात होगी। थोड़ा मैं आपको यहाँ का और दिखा दूँ, ये देखो, देख रहे हो पूरे, ये मान लीजिए this is a private cabin आप कह लीजिए, या चलता फिरता होटल आप कह लीजिए, ऑन व्हील्स। ठीक है ना, गुड नाइट।
ಕೊಟ್ಟೇನಿ ಕೊಟ್ಟೇನಿ.
अब वेरी गुड मॉर्निंग गाइज, सुबह के this is six thirty रात का कुछ भी मैं आपको नहीं दिखा पाया <laughs> because रात को मैं पूरी तरह से सो गया था। तो आप देखोगे अब यहाँ पर हमारी चल रही है केबिन राइड। सबसे पहले आपको ये दिखा दूँ, यहाँ पर चल रहा है हमारा this is N H one fifty Kalaburagi. यहाँ से आप मान लीजिए अराउंड फिफ्टी फाइव किलोमीटर्स, लगभग एक से डेढ़ घंटे की जर्नी। और आप देखोगे जो जिन्होंने नाइट में जो पहले ड्राइव कर रहे थे अब वो आराम कर रहे हैं। तो दादा ने करीब तीन बजे आप मान लीजिए ड्यूटी चेंज हुई। और यहाँ पर आप देखोगे nine six double zero cabin ride, first class आपको स्पेस मिलती है, आपको मिलेगा रेयर इंजन, प्लस ये हो गया ऑटोमेटिक गियर्स। और यहाँ से बैठे बैठ के आप ये नज़ारे देखिए। तो आप देखोगे तो मेरा अपना बैग लेके मैं आगे आ गया हूँ, because अब मैं <laughs> पीछे पीछे सीट पर नहीं जाने वाला, मैं यहीं से बैठ के नज़ारे देखूंगा और यहीं से हम उतरेंगे। आप देखिए नेशनल हाईवे पर, अरे भाई ये बीच में ही खड़ा करके चला गया, ये देखो <laughs> ये देखो यहाँ ऐसा भी होता है। और सुबह सुबह के आप नज़ारे देखिए, सनराइज़ मैंने कहा आपको दिखा दें, पर सबसे अच्छी बात है यहाँ का वेद वेदर बहुत सही है। बस यहाँ बैठे रहिए, नज़ारे लेते रहिए। और आपके लिए this is <laughs> travel real India. देखो आपको सुबह की देख रहे हो, सुबह सिक्स थर्टी सात बजे के आप यहाँ से नज़ारे देखिए, ठीक है। बस एंजॉय, व्यूज़ एंजॉय करेंगे, नज़ारे एंजॉय करेंगे। अब आपसे मिलेंगे सीधा हमारी डेस्टिनेशन। ये कोई स्टेशन है?
हम्म नालवार नालवार।
कौन सा स्टेशन? नारवाल। देखो अब ये स्टेशन, ये स्टेशन भी। शुरुआत की थी कल शाम को अराउंड एट ओ क्लॉक, अब सुबह के it is seven forty five और बिल्कुल राइट टाइम मैं पहुंच चुका हूं the land of तूर दाल, यानी कि कलबुर्गी, जिसका पहले नाम था Gulbarga, the city of flower gardens. लगभग सिक्स हंड्रेड फिफ्टी किलोमीटर्स की जर्नी होती है ख़त्म। आप यहाँ पर देख सकते हो के एस आर टी सी की कल्याण रथ, नॉर्दर्न कर्नाटका का आपको बता दूँ सबसे लार्जेस्ट सिटी, ठीक है। अब यहाँ से चले होटल और फिर वहाँ से कहीं और, और आपके सामने back to back travel vlogs. और फिर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ साफ़ सफाई ज़रूर बनाए रखें। कलब कलबुर्गी का आप ये बस स्टैंड यहाँ पर देख सकते हो, सुबह सुबह सामने सनराइज़ होता हुआ और यहाँ पर व्लॉग की समाप्ति होती है। बस आपको और क्या चाहिए, मज़ा आ गया सच में, एकदम इतनी कंफर्टेबल बस जर्नी है कि आपको क्या ही बताएं। तो यहाँ दिखा दूँ आपको पूरा कल्याण रथ, लेंथ कितनी हो गई इसकी आपके सामने, ये हो गई पंद्रह मीटर की बस, ठीक है। हंसते रहिए, खाते रहिए और मेरे साथ वर्चुअली एक्सप्लोर करते रहिए। This is Dolesh signing off from two hundred journey. यहाँ आप देखो कर्नाटक कर्नाटका सरी के कितनी बसेज आप देख सकते हो, ठीक है। टाटा, ठीक है।